गुड इवनिंग फ्रेंट्स मैं कीरन आपका स्वागत करती हूं अपने चैनल कीरन व्लोग्स में देखो फ्रेंट्स बारिश की वज़े से पूरा पूरा दिन घर में निकल रहा है योकि बारिश रुकी नहीं रिये चार-पास दिन होगे बिल्कुल भी नहीं रुक रही और बच्चों को चाहिए बाहर तो निकलनी पारे बिल्कुल भी तो अंदर ये अंदर कुछ न कुछ दगो आपको पता ही यह खाने के लिए चलता रहेगा तो यह मैं बना रही हूं देखो आलू मैंने कट कर लिया है लंबे-लंबे मैंने रफली काटन उसमें मैंने डाला इसन और हरी मिर्च का थोड़ा सा पेस्ट मैं बना रही हूं चिली पटेटो करके जो डिश आती है ना एक चाइनीज वो बना रही हूं बट इसमें चिली तो है नहीं जो मेरे पास घर में एवेलेबल है मैं उसी से बनाती हूं मैंने आभी इसमें देखो नमक और मसाला और यह जरूरी नहीं है कि देखो मार्केट में हमारे पास जो समान हो हम सारा ही चाहिए हमें कि जो इसमें डलता है यह मैं देगी मिर्च का इस्तमाल कर रही हूं इसमें तो जो मेरे पास घर में एवेलेबल रहता है मैं जादे तर उसी से बना देती हूं ऐसा कुछ नहीं है कि हमें इसके लिए श्पेस्टल जो जो इसमें डलता है वो तो हमारे पास है नहीं तो हम तो इसको बनाएंगे नहीं तो ऐसा नहीं हो सकता है कुछ भी जो हमारे पास हमाने वो डाल लो और यह खाने में बिल्कुल सेम वैसा ही लगता है जैसा इसमें जैसे की सिम्ला मिल्च कट करके लंबे-लंबे बुडलते हैं और जैसे की प्याज जो होते हैं हरे प्याज तो उनको डालते हैं इसमें काट के पत्ते नहीं उसके जो बीच की डंठल सा होता है ना उसका उनको बारी-बारी चौप करके उसको डालते हैं इसमें तो देखो अगर हमारे पास समान नहीं हम उस चीज को बनाएंगी नहीं, तो इसलिए ऐसा कुछ नहीं है, जो समान अपने घर में हो, तो आगे-आगे वैसे भी lockdown लगने की process चल रहे हैं, तो जो चीज हमारे घर पर आप ले बोलो, उसी से अपना काम चलाना चाहिए, यह मैंने डाला इसमें, दो चमज कॉर्ण फ्ल नहीं पर चांता है, तो इसमें कोट हो जाए तो अगर हमें जरूरत पड़ीगी तो हम और ढालेंगे, लेकिन अभी हम इसको पहले मिक्स करेंगे, क्योंकि देखो मैदा और जो पांट फ्लोर होता है नीचे बाळ जयता तो अगर अब थीज़ुरत पड़ती है तो अगर आ बारिस में जैसे पूरी फैमिली बैठी हो और यह सब चीजे कुछ ना कुछ मिलती रहे तो पकोड़े तो कुछ नया ट्राय करने की आप भी ज़रूर ट्राय करें कोशिश की है अब हम इसको डीप फ्राय करेंगे तो इसके लिए हमारा जो तेल है वह बहुत तेज गरम होना चाहिए पहले तेज गरम होना चाहिए और डालने के बाद हम उसको बिल्कुल लो कर देंगे ताकि वह अच्छे से अंदर तक पक जाए क्योंकि हमने आलो को बॉइल वगएरा कुछ नहीं किया है और नहीं करते इसमें पर यह कि चौकर चौकर पीस काटते हैं मैंने रफली क्रिट करेंगे और देखो किती बढ़या नो फ्राइय होुँए न देखो परसिन का कलर किता बढ़ी आया के बादे के कोटिंग बहुत बढ़ी आई है और गुमाने के साब से आपको पता चल रहा होगा देखो कितने कुरकुरे ही हो रहे हैं एंको अभी मैं इनको तोड़ भी पलट के छोड़ रहे हूं और साइड में मैंने दूसरी कड़ाई रख लिए देखो अलोग के लिए देखो फ्रेंट मैं इसको अभी इसमें से ही तेल ले रहे हूं क्योंकि ये तेल वे ना काफी गरम है और नया तेल इसलिए यूज नहीं कर रहे हूं यहीं वाला खतम हो में हमें एकदम से ही प्याज डाल देना है इसमें लसन को बूने का कोई मतलब नहीं कच्छा ही होना चाहिए तब इसका टेस्ट आता है और यह डाले मैंने प्याज दो बड़े प्याज मैंने चॉप कर ले थे लंबे-ंबे तो मैंने डाले और मैंने गैस के फ्लेम को कर दिय बिल्कुल लो क्योंकि तेज हो रहा है सब चीज तो इसलिए लो कर दिया यह देखो फ्रेंट्स मैंने इसमे डाली हरी मिर्च अब यह मेरे फ्राइय हो चुके हैं तो आप मैं इनको निकाल रही हूं ग्यास का फ्लेब मैंने कर दिया है बंद अब इनको तेल साइड करकर के मैं इनको निकाल लोंगी देखो आलू पुरी तरह गल के देखो फ्रेंट्स अभी यह मेरे हो चुके है ना प्याज वगेरा मैंने घुमा दिया अब मैं इसमें बाकी का समान डालती हूं गैस का फ्लेम तेज हो रहा था तो मैंने बंद कर दिया अब फिर से स्टार्ट किया देखो अध्रक लहसन का पेस्ट डाल रहे हूं इसमें मैंने आलू में भी डाला था तो इसलिए देख के डालेंगे जितना हमें जरूरत है बस इतना काफी है आधा चमच के गरीब डाला है तो थोड़ा सा हम डालेंगे इसमें सिर का अपनी मैं के हिसाब से हम सारी चीज़ों को यूज करेंगे तो मैंने थोड़े से बनाये हैं तो इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा ही समान डाल रहे हूं यह है चिली सॉस जितना आपके बच्चे मिर्ज खाना पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग आप इससे डाल सकते हैं और यह है ब् नहीं है तो कोई बात नहीं है अभी मैं डालते हूं इसमें कुछ स्पाइस नमक देखो मैंने पहले चिली पटेटो वो फ्राइब करते समय भी डाला है तो इसलिए कम डालेंगी और यह डाल रही हूं मैं धनिया पॉर्टर मिर्च का मैंने बिल्कुल यूज नहीं करा क्यो बच्चों के हिसाब से थोड़ा मिर्च को ज्याजा नहीं करना है खाते नहीं है हमारे यह बाकी समान देखो मैं साथ साथ हटा रही हूं यहां से किचन में लगने के लिए न मन से उसको करना पड़ता है तो हर एक चीज में टाइम तो लगता है क्योंकि इसमें भी बहुत डबल काम है बट लेकिन बच्चों के लिए तो करना परता है ना देखो फ्रेंट्स अब हम इसे अच्छे से चलाएंगी जो प्याज थोड़ा सा हलका ट्रांस्पेरेंट हो जाए इतना हम इसको चलाएंगी प्याज को इसमें ज्यादा नहीं भूनना है थोड़ा क्रंची नहीं सुन में रहनी चाहिए तो हमें हलके उसमें चलाते होगे अपने हिजाब से चेक करके मूल अभी हमारे प्याज हो चुके हैं रेडी तो हमने इसमें अपने ये जो आलू हमने फ्राई के थे ना वो एड कर दिये और गैस का फ्लेम कर दिया है बिलकुल लो और इनको अ मैदा और एक चमज कॉर्ण फ्लोर को पानी में घोल लिया था तो यह मैं इसमें एड कर रही हूं थोड़ा सा पानी भी एड कर रही हूं देखो हलका सा एक दो चमज बस और अब इनको अच्छे से घुमाते हुए हम थोड़ी देर पकने देंगे जो यह भी हमने कॉर्ण फ फूड का यही एक वह है कि उसमें खटा मिठा टेस्ट होता है यह इसको अच्छे से में मैश कर देंगे गयास का फ्लेम बिकूल कर देंगे थोड़ी देर इसको पकने देंगे यह आलमोस्ट तियार हो चुका है यह देखो फ्रंट्स यह अब मेरा काफी आलमोस्ट बनके त जीली पटेटो पर यह मैंने बिल्कुल कैसे बनाते हैं वैसे नहीं बनाया जो मेरे पास सवान एबलेबल था मैंने उर्सी से बना दिया और थोड़ी ले पहले बच्छों में आपने देखा है वीडियो में थोड़ी से पॉपकॉर्ण एक पैकेट वूना था वोगाए कु लाइब जरूर कीजिएगा ओके बाबाइब